अगर आप टैरो में ऑकल्ट में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज़ भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। और इसी से ही रिलेटेड अगर आपके मन में कुछ सवाल हैं, कुछ डाउट्स हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, I also have a free webinar on this, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपके जो भी डाउट्स हैं, जो भी सवाल हैं वो क्लियर हो जाएंगे, या फिर आप डायरेक्टली हमें स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं। तो जो भी आपके लिए कन्वीनियंट है वो आप कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए मई 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि मई मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आपकी क्या एनर्जीज होंगी, फाइनली मई मंथ में क्या होगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं मई 2024 की Love Tarot Reading. तो चलिए Pisces आप लोगों के लिए देखें कि मई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है द डेविल रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर मई स्टार्टिंग में किसी चीज़ को लेकर एक प्रेशर, एक बर्डन आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे प्रेशर, बर्डन के सब Pisces के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन डेविल के कार्ड के हिसाब से देखें तो हो सकता है कि या तो आप थोड़े से पॉजेसिव, थोड़े से ऑब्सेसिव Partner को लेकर हो रहे हैं, या फिर सिचुएशन, सर्कमस्टेंसेस, Partner को आप थोड़ा कंट्रोल करना चाह रहे हैं, अपने हिसाब से चीज़ों को करना चाह रहे हैं। और यहाँ पे देखिए डेविल के नीचे फैमिली का कार्ड कहता है कि फैमिली की भी इंटरफेरेंस, इन्वॉल्वमेंट या फिर किसी भी तरीके का एक, फिर से मैं कहूँगी इंटरफेरेंस है जिसकी वजह से इश्यूज, मसले हो रहे हैं। और इनफैक्ट मैं कहूँगी कुछ के लिए हो सकता है कि आपकी फैमिली की वजह से इश्यूज हो रहे हैं, प्रॉब्लम्स हो रही हैं, या फिर आप अपने Partner के साथ फैमिली चाहते हैं उसकी वजह से एक प्रेशर आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए कहीं आपके Partner के लिए भी टेन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड है, तो मई मई मंथ में सॉरी फैमिली की किसी ना किसी लेवल पे इन्वॉल्वमेंट, इंटरफेरेंस रह रही है, या फिर आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक फैमिली चाह रहे हैं, कमिटमेंट चाह रहे हैं, लॉन्ग टर्म चाह रहे हैं। और कहीं मिड मई के लिए आपके लिए देखें तो सिक्स ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है थोड़ा सा इमोशनली लो फील कर रहे हैं पुराने पलों को या फिर पुराने जो भी मोमेंट्स आपने अपने Partner के साथ बिताए, या तो उसके बारे में आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, या फिर कोई पास्ट Relationship है उस पर you know आप फोकस कर रहे हैं। Focus is actually not the right word, मतलब आपको ख्याल आ रहा है, आप सोच रहे हैं, आप बहुत मिस कर रहे हैं, इस तरीके की एनर्जीज रह सकती हैं। और डीपर लेवल के लिए फेलियर का कार्ड कहता है कि अब देखिए यहाँ पे क्योंकि सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड है फेलियर के ऊपर, तो हो सकता है कि पास्ट में कोई मिस्टेक आपसे हुई, करंट Relationship में आप उसके बारे में सोच रहे हैं, रिग्रेट कर रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है कि पास्ट Relationship आपका सक्सेसफुल नहीं रहा या फिर इश्यूज मसले रहे, उसके बारे में सोच रहे हैं। तो फिर से मैं कहूँगी फेलियर का कार्ड किसी मिस्टेक, किसी परेशानी या फिर कोई चीज़ आपके हिसाब से नहीं हो रही है उसके बारे में होने की बात करता है, और कहीं उसी से ही रिलेटेड अगेन पास्ट की किसी चीज़ पे या तो आप फोकस कर रहे हैं, पास्ट की कोई चीज़ प्रेजेंट सिचुएशन में आ रही है और कहीं इन द प्रोसेस आप इमोशनली लो भी फील करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए यहाँ पे youthful folly and seven of pentacles के कार्ड्स भी इन्हीं एनर्जीज को और ज़्यादा कंफर्म कर रहे हैं। कोई मिस्टेक, कोई you know गलती या तो आपसे हुई या फिर आपने इमेच्योरिटी में कुछ चीज़ें करी, या हो सकता है कि Partner की तरफ से ऐसी एनर्जीज रही हों, क्योंकि ये कार्ड आपके लिए है, आपके लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। अगेन आप थोड़े से इम्पल्सिव हुए, जल्दबाजी करी या इमेच्योरिटी में आपने कुछ चीज़ें करी या कोई मिस्टेक, कोई गलती फिर से मैं कहूँगी आपसे हुई और उसके बारे में आप बहुत ज़्यादा सोचते हुए दिख रहे हैं और कहीं you know अब कैसे चीज़ों को बेटर करें, कैसे चीज़ें इम्प्रूव हों, क्या आपका कोर्स ऑफ एक्शन होना चाहिए, क्या आप डिसीजन, क्या चॉइसेस लें, उसके बारे में आप ज़्यादा सोचते हुए दिख रहे हैं। एंड कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप future course of action decide करना चाहते हैं, कहीं आपको मन ही मन ऐसा लग रहा है कि कोई गलती ना हो जाए, कोई आपसे मिस्टेक ना हो जाए, इसके बारे में आप ज़्यादा सोच रहे हैं। तो कहीं देखिए इस तरीके की एनर्जीज रहेंगी। ये जनरल रीडिंग है तो बहुत स्पेसिफिकली नहीं बता सकते हैं, लेकिन फिर से कहूँगी कि इसी के अराउंड मे मंथ रहता हुआ दिख रहा है। मे मंथ में इनफैक्ट आपकी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। अब आपके Partner की एनर्जीज देखें तो आपके Partner के लिए सबसे पहले कार्ड्स हैं the sun reverse and engagement. और ये कार्ड्स कहते हैं कि कुछ टाइम से या फिर मई स्टार्टिंग में आपके Partner बड़े एक हैप्पी जॉली मूड में रहते हुए दिख रहे हैं। हालांकि कुछ मिसिंग फीलिंग भी रह सकती है, बट कहीं एक टुगेदरनेस चाह रहे हैं, कहीं कंपेनियनशिप चाह रहे हैं, कुछ के लिए लिटरली हो सकता है आपके साथ शादी करना चाह रहे हैं, एंगेजमेंट करना चाह रहे हैं, लिव इन चाह रहे हैं, और उसी से ही रिलेटेड एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट, क्लैरिटी भी उनके लिए रहती हुई दिख रही है। और यहाँ पे देखिए आपकी और आपके Partner की एनर्जीज एकदम से कंट्रास्ट रहती हुई दिख रही हैं। हमने आपके लिए देखा डेविल रिवर्स के कार्ड में कि आप बहुत परेशान हो रहे हैं, एक प्रेशर, टेंशन, स्ट्रेस ले रहे हैं। वहीं आपके Partner के लिए सन रिवर्स का कार्ड हैप्पीनेस, जॉय की बात करता है। फिर से कहूँगी क्योंकि सन का कार्ड रिवर्स है तो मिसिंग फीलिंग रह सकती है उनको, और वो मिसिंग फीलिंग का रीज़न भी यही रह सकता है कि आप शायद उतना you know energetic नहीं हैं, या फिर आप किसी लेवल पे जेलस हो रहे हैं, या फिर थोड़े से पॉजेसिव ऑब्सेसिव हो रहे हैं। तो आपके Partner की एनर्जीज फिर से देखें तो देखिए मई स्टार्टिंग में उनकी एनर्जीज काफ़ी अच्छी रहती हुई दिख रही हैं, लेकिन कहीं मिड मई में importance and ten of pentacles reverse के कार्ड्स कहते हैं, या तो उनको ऐसा लग सकता है कि भाई उनके अंदर कैपेसिटी नहीं है, कैपेबिलिटी नहीं है इस Relationship को आगे लेकर जाने की, या फिर इस Relationship में कंट्रीब्यूट करने की उस तरीके से कि भाई ये Relationship में ब्यूटीफुल एनर्जीज रहें, या फिर you know उनको ऐसा लग रहा है कि आपके अंदर वो कैपेसिटी नहीं है कि आप एक अच्छे Partner हैं, या फिर you know again जो वो चाहते हैं आपसे, अपने Partner से, फ्यूचर Partner से। और कहीं इसीलिए देखिए वो लॉन्ग टर्म कमिटमेंट चाह तो रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा एक अनश्योर भी होते हुए दिख रहे हैं, थोड़ा सा कहीं डीपर लेवल के लिए मैं कहूँगी कि उतना कॉन्फिडेंट भी नहीं होते हुए दिख रहे हैं, और उनके लिए भी यहाँ पे टेन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड है। तो कहीं फिर से कहूँगी लॉन्ग टर्म कमिटमेंट चाह रहे हैं, लेकिन उसी से रिलेटेड कुछ इश्यूज, मसले भी महसूस कर रहे हैं। और मैंने अभी आपको बताया तो उनको ऐसे लग रहा है कि भाई उनके अंदर वो कैपेसिटी नहीं है इस Relationship को आगे लेकर जाने की, मेंटेन करने की, या आपकी तरफ से ऐसी एनर्जीज वो महसूस कर रहे हैं। एंड इसीलिए या फिर अदरवाइज फोर ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है एंड मे में कहीं वो थोड़ा सा अपने आप को होल्ड बैक कर रहे हैं। यहाँ पर अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं तो जो फिगर हैं उनके पास जितने भी पैसे हैं बड़े टाइटली उन्होंने पकड़ कर रखे हुए हैं। तो इसी तरीके से देखिए अपनी फीलिंग्स को, इमोशंस को, गुस्से को कहीं वो टाइटली पकड़ कर बैठे हुए हैं और कहीं उतने या तो एक्सप्रेसिव नहीं हो रहे हैं। अब यहाँ पर यह भी हो सकता है Pisces आपकी तरफ से कोई बात हुई, आपके Partner ने वो टाइटली पकड़ कर रखा हुआ है, या फिर you know अपना लव, अपनी फीलिंग्स को टाइटली पकड़ कर रखा हुआ है। तो किसी चीज़ को बहुत टाइटली उन्होंने पकड़ा हुआ है। एंड डीपर लेवल के लिए इनोसेंस का कार्ड कहता है कि उनके कोई बैड इंटेंशंस नहीं है, उनके कोई गलत मोटिव्स नहीं है आपके लिए। बहुत एक प्योर, बहुत एक इनोसेंट तरीके से वो चीज़ों को कहीं होल्ड ऑन कर रहे हैं। अब देखते हैं Pisces की मई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मई स्टार्टिंग के लिए the wear and tear of time का कार्ड कहता है कि कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह रहे हैं, और आपके लिए तो बहुत क्लियरली हमने डेविल रिवर्स के कार्ड में देखा कि आप किसी चीज़ को लेकर बहुत परेशान हो रहे हैं, और इसी एनर्जी को ये कार्ड भी कंफर्म करता है क्योंकि इस कार्ड में लिखा हुआ है the wear and tear of time. तो हो सकता है कि कुछ टाइम से इश्यूज, मसले चल रहे हैं, या फिर बहुत टाइम से अगर आप इस Relationship में हैं तो टाइम के साथ जो एक नोक झोंक होती है उसकी वजह से इश्यूज़ हो रहे हैं। और देखिए जो भी चीज़ हमारी लाइफ में हो उसको हमें मेंटेन तो करना ही पड़ता है। घर है वो भी मेंटेनेंस माँगता है, गाड़ी भी मेंटेनेंस मांगती है, ऐसे ही Relationship भी मेंटेनेंस माँगता है। और कितनी बारी हम अपने Partner को फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं या फिर Partner हमें फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं, स्पेशली जब Relationship बहुत टाइम से हो। और अगर आपका Relationship नया नया है तो भी कहीं इश्यूज़, मसले डीपर लेवल के लिए रहते हुए दिख रहे हैं। और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ एम्परर रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक काफ़ी एग्रेसिव हो रहे हैं। और देखिए फिर से कहूँगी कोई भी हो सकता है आप दोनों में से एग्रेसिव, लेकिन जिनकी मैस्कुलिन एनर्जीज़ हैं या फिर जो मेल फिगर हैं वो ज़्यादा एग्रेसिव होते हुए दिख रहे हैं। हो सकता है कि डिसिप्लिन तरीके से चीज़ों को आगे लेकर जाना चाह रहे हैं, थोड़ा सा ऑर्गेनाइज तरीके से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। और कहीं देखिए मिड मई से लेकर एंड मई तक के लिए knight of swords reverse and eight of cups reverse के कार्ड्स कहते हैं, या तो आप दोनों में से कोई एक जन या आप दोनों आगे बढ़ना चाह रहे हैं। अब देखिए ये आगे बढ़ना भी सबके लिए डिफर करेगा, कुछ के लिए हो सकता है Relationship को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है Relationship को एंड करके you know अकेले ही आगे बढ़ना चाह रहे हैं और दोनों ही सिनेरियो में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। यानी कि अगर Relationship को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं तो नहीं बढ़ा पा रहे हैं, और अगर Relationship को एंड कर कर खुद आगे बढ़ना चाह रहे हैं तो वो भी नहीं कर पा रहे हैं। और नाइट ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि शायद आप दोनों में से कोई एक ट्रैवल करना चाह रहे हैं, उससे भी रिलेटेड इश्यूज मसले रह सकते हैं, क्लैरिटी लाना चाह रहे हैं, क्लैरिटी नहीं आ पा रही है और बहुत इम्पल्सिव हो रहे हैं, कहीं कम्युनिकेशन बहुत ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड हो सकता है। और यहाँ पे एट ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड फिर से वही चीज़ को कंफर्म करता है, या तो किसी चीज़ को छोड़कर आगे बढ़ना चाह रहे हैं, नहीं बढ़ पा रहे, या फिर किसी चीज़ के पास वापस आ रहे हैं। यस, ये भी एक सिनेरियो रह सकता है कि अगर इश्यूज मसले हो रहे हैं तो कहीं एंड मे में रिजॉल्व हो रहे हैं। फिर से क्लियर कर देती हूँ, या तो छोड़कर आगे बढ़ना चाह रहे हैं, नहीं बढ़ पा रहे हैं, या फिर अगर गैप डिस्टेंस काफ़ी टाइम से है तो वापस आते हुए दिख रहे हैं, यानी कि रिकंसिलिएशन होता हुआ दिख रहा है। Love yourself and inner voice के कार्ड्स कहते, इनर गाइड के कार्ड्स कहते हैं, शायद you know जो भी हो रहा है उसका एक रीज़न है कि मिड मई से लेकर एंड मई तक सेल्फ को प्रायोरिटाइज कर रहे हैं और जो भी अंतर्मन की आवाज़ है, अन-, अंतर्मन की आवाज़ है, इनर वॉइस आपको कह रही है, उसको आप फॉलो कर रहे हैं। तो ये था Pisces आप लोगों के लिए मई 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।